मुवी की सुरुवात में हम लॉंजबे और डखमस नाम के दो डख्स को दिखते हैं, जो किसी केज में बन थे, लॉंजबे उस केज को अपने टैबलेट की मदद से खोलने की कोसिस कर रहा होता है, डखमस उसे कह रहा होता है कि ये केज तुमारे टैबलेट से नहीं कुलने व जाती है आगे हमें तीन दिन पहले का सीन दिखाया जाता है लॉजब अपने टैबलेट पर गेम खेलने में भीजी था वहीं हम लॉजबे के फादर पैंगली को दिखते हैं जो अपने मास्टर से सेंसियंट कला को सीखने की कोसेस कर रहा होता है तब ही वहां उसके पास लॉजबे भागता हुआ आता है और उससे पूछता है कि वो लोग उड़ क्यों नहीं सकते वो कब तक ऐसे ही एक जगा रहेगा पैंगली उसे कहता है कि वो लोग मैंडरिन डग हैं और उन्हें उड़ के पास उनकी जरूरत की सारी चीजे मौजूद है तब ही लॉजबे के पास मास्टर का एंसेंट बुक नीचे गिर जाता है लॉजबे उसमें पढ़ता है कि हर सौ साल के बाद उनकी दुनिया पे अंधेरे का सैतान आता है जो सूरज की सारी उर्जा को अपने अंदर समाने की कोसिस करता है और दुनिया खत्म होने के कागार पे पहुंच आती है पर कोई उस संधेरे को रोक सकता है तो वो है संडक पर दुनिया को बचाने के लिए संडक को अपनी जान गवानी होगी लॉजबे अपने डाड की तरफ देखता है क्योंकि सबको पता था कि पैंगली पेंगली उससे बुक छीन लेता है लॉंजवे उस बुक की बातों पर भरोसा नहीं करता है और वहाँ से चला जाता है उसके वहाँ से जाने के बाद वो मास्टर पेंगली से कहता है कि हमेशा वीडियो गेम खेलने से उसके हेल्थ प्यासर पड़ेगा पैंगली उसे कहता है कि जब तक वो गेम खेलता रहेगा वो उलना नहीं सिखेगा क्योंकि लॉंज में ही रियल संडग था और इसलिए पैंगली नहीं चाता था कि उसका बेटा किसी खत्रे में पड़े क्योंकि उस भुक के हिसाब से रियल संडग को अपनी जान गवा कर दुनिया बचानी पड़ती है और इसलिए पैंगली ने इस बात को और किसी को नहीं बताया था सिवाए अपने इस मास्टर के आगे हमें एक मार्केट को देखते हैं जहां कैंगा और निक नाम के दुकान से कुकीज चुलाने की कोसिस कर रहे थे पर तभी वहाँ कॉपर नाम का पुलीस ओफिशर अपने डॉक के साथ आता है और उन दोनुचोर को पकड़ने के लिए उसके पीछे भागता है वो सब भागते भागते एक बंदपड़े रेलवे ट्रैक पे जाते हैं पर अचानक से उस पे ट्रेन आ जाती है और वो सब किसी तरह अपने आपको बचापाते हैं उस ट्रेन से मिस्नॉट निकलती है जिसकी खुबसूरती देखकर सब हैरान थे मिस नॉट अपने आपको एक घर में ले जाने को कहती है उसके पास उस घर की तस्वीर भी थी वहाँ एक आदमी आता है और कहता है कि उस घर में तो कई साल से कोई भी नहीं रहता है और वो मिस्टनॉट को उसके सामान के साथ उठा कर अपने ट्रॉली पे रख लेता है और उसे उनके घर पहुचाने निकल जाता है यहां लॉंजवे अपने टावर से देखता है कि कुछ डक्स का ग्रूब उनके आइलेंड प्याया है पर उन डक्स का लीडर की बेटी एरीका अपने ग्रूब से निकल कर वहां टावर के पास रुख जाती है लॉंजवे उससे छुप कर देखने लगता है वो सारे डक्स वहीं रुखते हैं उन सब का लीडर डक्स नाम का एक डक होता है वो अपने ग्रूब से कह रहा था कि वो लोग सही सलामत हवाई पहुँच चुके हैं लॉंजवे वहां से उनकी बाते सुन रहा था वो कहता है कि कैसे डक्स हैं इन्हें ये भी नहीं पता कि ये हवाई नहीं बलकी चाइना है तभी उन सारे डक्स के पास पेंग्ली आता है और उनका अपने आइलेंड पे वेलकम करता है पर डक्स उससे रूडली बेहेव करता है और कहता है कि वो यहां हवाई में छुट्टिया मनाने आये हैं पर पेंग्ली उससे समझाता है कि ये हवाई नहीं बलकी चाइना है पर डक्स उसकी बाते नहीं सुनता है और उसे वो एक मैप दिखा कर कहता है कि ये हवाई है वो कभी गलत नहीं हो सकता है और इसी बात को लेकर उन दोनों में वहां जगड़ा हो जाता है तभी पेंगली कमाश्टर उससे कहता है कि उसके सूरज को पंप करने का टाइम हो गया है उन सारे मेंडरिन डक का मानना था कि पेंगली ही सूरज को उगाता और डुबाता है डकमस उस पे हर्षने लगता है कि वो उससे डर कर भाग गया वो अपने सबी ग्रूप्स की आर्मी से कहता है कि वो सब वहाँ पास की क्रूज में आराम करेंगे इधर मिस्टनॉट के घर पे कॉपर नजर रख रहा था क्योंकि उसे वो पसंद आ चुकी थी तभी वो देखता है कि वो दोनों चूर वहाँ भी पहुंच गए है निक मिस्टनॉट के घर के बाहर रखे सामान को खोनने की कोसिस करने लगता है तभी कॉपर आकर उन्हें पकड़ लेता है और मिस्टनॉट को जाकर बताता है कि ये लोग उसकी घर पे चोरी करने वाले थे पर मिस्टनॉट उन्हें कॉपर से बचा लेती है और कहते हैं कि वो इसे छोड़ दे क्योंकि ये उसी के आदमी है कौपर उन्हें वहीं छोड़ कर चला जाता है वो दोनों मिशनौट को उन्हें बजाने के लिए थैंक्स बोलते हैं पर वो उन्हें एक डग की तस्वीर देती है जो लॉंजवे की होती है और कहती है कि ये एक बहुती रेयर डग है और उन्हें वो पकड़कर उसके पास लाना है वो दोनों कहते हैं कि ये काम वो बड़े आराम से कर देंगे और उस डग को ढूनने वो दोनों निकल जाते हैं रात में लॉंजबे छुपकर एक खुफिया रास्ते के तुरूस क्रूज के अंदर पहुंचता है वहीं डखमस के पास उसकी सेक्रेटरी डून आती है और कहती है कि उसकी डॉटर ने उनके रूल्स को तोड़ा है और उसे अभी तक पनिस भी नहीं किया गया है इससे उनकी आर्मी को गलत संदेज जाएगा डखमस एरिका को पनिस्मेंट के तौर पे एक रूम में बंद कर देने को कहता है डून एरिका को उसी रूम में ले जाकर बंद कर देती है जहां लॉंजबे छुपा था लॉंजबे अपना सर डख कर भागने की कोचिस कर रहा होता है पर एरिका उसे देख लेती है और उससे पूछती है कि तुम कौन हो और यहां क्या कर रहे हो लॉंजबे उससे कह देता है कि वो उससे यहां से बाहर निकालने आया है और वो उस घुफिया रास्ते से होते हुए उसे बाहर लेके आ जाता है एरिका बाहर आकर बहुत खुस हो जाती है वो देखती है कि लॉंजवे उड़ नहीं सकता लॉंजवे उसे अपने बारे में बताने लगता है कि कैसे उसके डैड ने उसे उड़ना नहीं सिखाया क्योंकि वो कहते हैं कि मैंडरिन डग उड़ते नहीं है एरिका कह दिये कि सारे डैड ऐसे ही होते हैं उसके डैड बे उस पे हमीसा चिलाते रहते हैं लॉंजवे कहता है कि हाँ तुम्हारे डैड थोड़ा पागल लगते हैं यह सुनकर एरिका उस पर गुस्सा हो जाती है और वहां से चली जाती है अगले दिन एरिका फिर से लॉंजवे के पास आती है वो लॉंजवे को उड़ना सिखाने लगती है पर लॉंजवे की पहली उ लिए जगाकर उसे तोड़ने का सोचते हैं लॉंजवे एक बार फिर से उढ़ने की कोसिस करता है और उस टावर से कूच जाता है वो सच में अब उढ़ पा रहा था वो तेजी से उढ़ने लगता है और जाकर वहान जूर से पहाद से तकराता है उधर उन दोन चोरों ने बा कर बाहर जाने लगा था लॉंजबे भी बैता हुआ उस होल तक पहुंचता है पर निक उसे लात मारकर अंदर धकिल दीता है लॉंजबे फिर से हावं में उपर उड़ने लगता है एरिका भी उसके पास आ जाती है वो दोनों अब बहुत खुश थे वो दोनों वहां से देख है कि वो लोग साथ में कहीं और भाग सकते हैं और दोनों साथ में जाने लगते हैं पर लॉंजबे तुरंत वापस आ जाता है और कहता है कि वो अपने डैड को ऐसे छोड़ कर नहीं जा सकता एरिका भी वापस अपने डैड के पास चली जाती है अगली सुभा जब डखमस जहाने के लिए तालाब में चलांग लगाता है तो वो देखता है कि तालाब तो पूरा सूख चुका है। वो गुस्सा हो जाता है और पैंगली से लड़ने लगता है। वो दोनों एक दूसरे को इसके लिए जिम्मेदार मान रहे थे। वो दोनों अपने साथ के डक्स को लड़ाई के लिए तैयार करने लगते हैं। पर लॉंजवे अपने डैड और बाके सभी को बताता है कि लेक उसकी वज़ा से गायब हुआ है। क्योंकि उसने वहाँ के पहाड़ में टक्कर मार कर एक होल कर दिया था। उसके पास एरिका आती है और उससे कहती है कि वो उसके साथ है। तब ही वहाँ डक्मस भी आता है। जिसे देखते ही पैंगली उसे एक लाप मारता है और वो सीधा उस लेक में गिनने लगता है। जहानी कुस होल के तुरू अंदरा का डक्मस को पकड़ लेता है और उसे अपने केज में बंद कर देता है। एरिका डक्मस को बचाने के लिए जाती है। जब ही एक डक्ड़ देखती है कि लाउजडवे के सीने में सन का साइन चमक रहा है। वो कहती है कि ये तो सन डक है। मतला बब अब तक पेंगली ने उन्हें बेवकूब बना का रखा, कि वो सन डक है। उसका माश्टर सब को बताता है, कि उसने ये सब लॉंजवे की जान बचाने के लिए किया था। लॉंजवे भी एरिका की मदद करने के लिए उसके पीछे जाता है। वो दुनों चो डखमस को लेकर मिस्टनौट के पास आ जाते हैं। लॉंजवे और एरिका भी उसका पीछ लगसे कहता है कि उन्हें लॉंजबे को बचाने के लिए जाना होगा और वो उन सब को उड़ना सिखाने लगता है मिशनौट संराइज होने से पहले अपनी एक खास मसीन को रेडी करने लगती है और इधर कैंग उन डगस के साथ खेल रहा होता है तब ही उसके पास लेता है और वो कैंग को वहां उसकी रसी से बांद देता है मिशनौट अपने घर के ऊपर अपना मसीन से एट करने लगती है उसका एंटीना सूरज की उर्जा को खीचने लगता है डगमस को बचाने के लिए एरिक का बाके आर्मी को लेकर उसके पास पहुंच चुकी थी पैंगली भी अपने बाके सभी डग्स के साथ वहां आ चुका था वो सारे डग्स मिलकर उसके हमला कर देते हैं और पैंगली के एक तीर से मिशनौट का असली चहरा सब के सामने आ जाता है वो एक बहुती बूड़ी और अथी और वो वापस अपनी जवानी पाने के लिए स सर पे एक मसीन लगा लेती है जिससे उसे सूरज की उर्जा मिलने लगती है वो वापस से जवान और सुन्दर होने लगती है लांजब भी उस के साथ ही वहां से भागने की कोसिस करने लगता है पर वहां के एक तार से बिजली के जटके लगने से उसका केज ढूट जाता है मिशनौट उसे पकड़ने लगती है बाहर सारे डक्स मिलकर उसका एंटीना तोड़ देते हैं और पेंगले अपने डक्स के साथ मिलकर सूरज की रौशनी को एंटीना तक पहुँचने से रोकने लगता है पर मिशनौट के पास एक और बैक अप एंटीना था उसकी मैसीन फिर से काम करने लगती है लौशवे वहाँ से भागने की पूरी कोसिस कर रहा होता है मिशनौट उसे पकड़े हुए थी लौशवे सूरज की तरफ अपना हाथ करता है और सूरज का सारा पावर उसके सीने बे पढ़ने लगती है और बहुत जल्द उसकी पावर से वो एक जलता हुए आग का गोला बनकर मिशनौट के घर में गिरता है उसका सारा घर बरबाद हो जाता है एरिका लौशवे को ढूनने जाती है वो वहीं दबा पड़ा होता है सब सोचते हैं कि वो मर चुका है पर लौशवे जिन्दा था एरिका उसे गले लगा लेती है पर वो मास्टर कहता है कि ये कैसे पॉसिबल है उसके बुक में तो लिखा था कि संड़क अपनी जान देकर दुनिया को बचाएगा लौशवे उसे कहता है कि ये सब बातों में वो विश्वास नहीं करता उन्हें अपनी बुक बदलनी चाहिए आगे हम देखते हैं कि कॉपर मिशनौट से मिलने आया है पर मिशनौट अब एक बूड़ी औरत लग रही थी पर फिर भी कॉपर को वो सुन्दर ही लग रही थी और वो उसे अपने साथ डेट पे आने का पूछता है और इसके साथ ये मुवी यहीं खत्म हो जाती है तो वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज डू लाइक और सेर दे वीडियो और प्लीज सब्सक्राब तो माचनल और प्रेश बेल इकन